उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम और समाजवादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव का सोमवार को गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में निधन हो गया। तबीयत बिगड़ने पर उन्हें एक अक्टूबर को आईसीयू में भर्ती कराया गया था। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद समाजवादी परिवार में शोक की लहर डूब गई। बता दें कि तीन महीने पहले उनकी पत्नी साधना गुप्ता का भी निधन हो गया था। मुलायम सिंह यादव के निधन की जानकारी देते हुए सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि मेरे आदरणीय पिताजी और सबके नेताजी नहीं रहे। पचपन साल से अधिक समय तक राजनीति में सक्रिय रहे मुलायम सिंह यादव का जन्म बाईस नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस को इटावा जिले के सैफई में हुआ था। उन्होंने राजनीति शास्त्र में एमए की पढ़ाई की थी। वह उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार यूपी के जसवंत नगर में विधायक निर्वाचित होकर विधानसभा पहुंचे और फिर उन्होंने अपने राजनीतिक करियर में कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वह आठ बार विधायक निर्वाचित हुए तो वहीं सात बार निर्वाचित होकर लोकसभा सांसद बने। उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें यूनाइटेड फ्रंट गठबंधन की सरकार में रक्षा मंत्री बनने का भी अवसर मिला। मुलायम सिंह यादव का राजनीतिक करियर बेहद शानदार रहा। उन्नीस सौ सतहत्तर में वह पहली बार जनता पार्टी से यूपी के मंत्री बने थे, जबकि उन्नीस सौ नवासी में वह पहली बार यूपी के सीएम बने। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे और फिर दो हज़ार तीन दूसरी और तीसरी बार सीएम पद पर काबिज हुए मुलायम सिंह ने उन्नीस सौ बानवे में समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी और उन्नीस सौ तिरानवे में बसपा के साथ मिलकर सरकार बनाई थी। बेटे अखिलेश यादव के समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष चुने जाने के बाद वह इसके संरक्षक की जिम्मेदारी निभा रहे थे। मुलायम सिंह यादव फिलहाल लोकसभा में मैनपुरी सीट का प्रतिनिधित्व कर रहे थे।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें।